Dear student, myself Dr.Ajay Sharma, Associate Professor, Government Bangur College, Didwana. हम B.Sc.I फर्स्ट ईयर का M.D.S.University का सिलेबस डिस्कस कर रहे थे। पहला पेपर हम डिस्कस कर चुके थे। अब दूसरा और तीसरा पेपर, दो पेपर हम आज डिस्कस करेंगे। सेकंड पेपर जो आपका है that is algae, lichen and bryophyta. Algae शैवाल, लाइकेन शैवाल एंड ब्रायोफाइटा का होता है, जिसकी पहली यूनिट में एल्गी या शैवाल पढ़ने होते हैं हमको। तो इसमें सबसे पहले हमको पढ़ना है general characters of characters and thallus organisation. General characters सामान्य लक्षण एल्गी के, और थैलस ऑर्गेनाइजेशन हम देखते हैं जो एल्गी है उसमें संरचना में बहुत भिन्नता पाई जाती है। एक कोशिकीय शैवाल से लेकर बहुत बड़े-बड़े खरपतवार जैसी बड़ी-बड़ी शैवाल या एल्गी पाई जाती है, जिसको हमको इस रेंज को पढ़ना है, या रेंज ऑफ वेजिटेटिव स्ट्रक्चर के नाम से भी पढ़ा जाता है या थैलस ऑर्गेनाइजेशन के नाम से भी पढ़ा जाता है। तो ये हमको टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। ये सामान्य लक्षण के साथ हमको सामान्य जो, अ, प्लांट की बॉडी है, एल्गी की बॉडी है, प्लांट बॉडी, उसके अंदर जो भिन्नताएं होती हैं एक ग्रुप से दूसरे ग्रुप में, एक एल्गी से दूसरी एल्गी में, वो हमको पढ़नी है कि यूनिसेलुलर एल्गी से लेकर और कहाँ तक मल्टी सेलुलर, कितने बड़े-बड़े किस तरीके के शैवाल पाए जाते हैं, ये हमको पढ़ना है। इसके बाद दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है एल्गी में types of pigments. Types of pigments यानी कि कई, अ, जो लवक हैं उनकी प्रकार होती हैं जिनके आधार पर एल्गी का वर्गीकरण किया जाता है मुख्यतः। तो उस आधार को भी हमको पढ़ना है कि कितने प्रकार के पिगमेंट्स एल्गी के अंदर पाए जाते हैं। इसके बाद तीसरा टॉपिक सबसे इंपॉर्टेंट है, रिजर्व, मतलब ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कुछ ना कुछ इनमें से हमेशा आता है। Reserve food material in algae, जो भोजन शैवाल बना रही है पृथ्वी के ऊपर बहुत अधिक मात्रा में शैवाल पाए जाते हैं। समुद्री जीव ज़्यादातर सभी शैवालों के ऊपर निर्भर करते हैं, जो शाकाहारी हैं और नहीं भी हैं। तो एल्गी अपने लिए भोजन जो बनाती है उसको किसी न किसी फॉर्म में रिस्टोर करके रखती है, तो वो रिजर्व फूड मटेरियल कराता है। वो किस फॉर्म में, किस प्रकार में उस शैवाल के अंदर संचित है, वो उसका रिजर्व फूड मटेरियल कहलाता है। ये पढ़ना है। इसके बाद क्लासिफिकेशन है, हमको फ्रिश का क्लासिफिकेशन खास तौर से पढ़ना है। मुख्यतः जो फ्रिश एक नाम के वैज्ञानिक थे, इन फ्रिश का वर्गीकरण हमको मुख्य रूप से पढ़ना है। इसके बाद इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस ऑफ एल्गी, एल्गी या शैवालों का आर्थिक महत्व पढ़ना है। आर्थिक रूप से बहुत महत्वपूर्ण होते हैं शैवाल, इसकी हमको डिटेल पढ़नी है पूरी। इसके बाद important features and life history. पहली यूनिट के अंदर कुछ एल्गी दी गई हैं, जो एल्गी की दो क्लासें हैं, क्लोरोफाइसी और जेंथोफाइसी, उनकी हमको इम्पोर्टेंट फीचर्स पढ़ने हैं, यानी कि उनके जो खास खास लक्षण हैं वो पढ़ने हैं और लाइफ हिस्ट्री, जीवन चक्र पढ़ना है पूरा। क्लोरोफाइसी पहली क्लास के अंदर पहली जो शैवाल है that is Volvox, दूसरी उडोगोनियम और तीसरी कारा। और जो दूसरी क्लास जेंथोफाइसी है या पीले हरे शैवाल, क्लोरोफाइसी को हरे शैवाल कहते हैं और जेंथोफाइसी को पीले हरे शैवाल कहते हैं। उसके अंदर हमको वाउचीरिया पढ़ना है या वोकेरिया, जो आप बोलना चाहें, इंग्लिश है तो सी एच को कहीं के बोला जाता है, कहीं ची बोला जाता है, तो जैसे चाहे आप बोल सकते हैं, that is Vaucheria. तो ये चार प्लांट हमको इतने सारे जनरल टॉपिक्स के साथ साथ चार प्लांटों का हमको, चार एल्गी का, शैवालों का जीवन चक्र इस पहली यूनिट के अंदर पढ़ना है। इसके बाद दूसरी यूनिट देखें तो दूसरी यूनिट शैवाल और लाइकेन, एल्गी और लाइकेन की मिला के होती है, शैवाल और शैवाक की। इसमें लाइफ हिस्ट्री शुरू हो गई थी क्योंकि आप जनरल एल्गी का पहली उसमें यूनिट में पढ़ा है, तो इसके अंदर वही important features and life history of जीवन चक्र पढ़ना है। तीसरी class Phaeophyceae, that is brown algae, भूरे शैवाल। उसके अंदर हमको एक्टोकार्पस और सारगासम पढ़ना है। क्या पढ़ना है? एक्टोकार्पस एंड सारगासम, एक्टोकार्पस और सारगासम। फिर चौथी क्लास बहुत important, Rhodophyceae. Rhodophyceae is red algae. इसके अंदर हमको एक शैवाल पढ़ना है जो कि पॉलीसाइफोनिया है। ठीक है, चार क्लासेस हमको शैवालों की पढ़नी है, मुख्यतः चार ही क्लासेस हैं, Chlorophyceae, Xanthophyceae, Phaeophyceae and Rhodophyceae. और ये इनके रंगों के आधार पर रखी गई हैं। क्लोरोफाइसी ग्रीन एल्गी, हरे शैवाल, जेंथोफाइसी पीले हरे, ब्लू ग्रीन एल्गी, सॉरी पीले हरे, येलो ग्रीन, और फियोफाइसी ब्राउन एल्गी, भूरे शैवाल, रोडोफाइसी रेड एल्गी, लाल शैवाल। यहाँ आपका जो है एल्गी वाला या शैवाल वाला जो पोर्शन है वो खत्म हो जाएगा। इसके बाद हमको शैवाक या लाइकेन पढ़ने हैं। This lichen में हमको सबसे पहले इनकी जनरल अकाउंट पढ़ना है, यानी कि इनके बारे में जो सामान्य बातें हैं वो पढ़नी है।
स्टडी करनी है कैसे ग्रोथ होती है लाइकेन के अंदर, कैसे वृद्धि होती है, इसकी फॉर्म्स पढ़नी है। तीन प्रकार के मुख्यतः लाइकेन पाए जाते हैं, क्रस्टोज, फॉलियोज और फ्रूटिकोज। इन तीनों लाइकेन के बारे में पढ़ना है, कहाँ कहाँ ये उगती हैं ऑन डिफरेंट सबस्ट्रेट्स। सबस्ट्रेट्स होता है आधार जिसके ऊपर ये उग रही हैं। और उसके बाद हमको इसके स्टडी ऑफ थैलस यानी कि जो प्लांट बॉडी है जो शैवाल की, उसकी संरचना का अध्ययन करना है। एंड रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स यानी कि जनन संरचनाएं जो हैं, जो सोरीडिया या एपोथीसियम जो भी हैं, इनके बारे में हमको डिटेल पढ़नी है। इसके बाद इसमें माइकोराइजी पढ़ना है हमको। Myco means fungus, rhizae means root, कवक रूट, एक प्रकार का सहजीवी संबंध है। लाइकेन क्या है? लाइकेन भी एक सहजीवी है। एल्गी और फंजाई का मिला हुआ संयुक्त रूप जो है वो लाइकेन बनाता है। इसके अंदर दोनों ही प्लांट ग्रुप, दोनों ही पौधे जो हैं वो आ, सहजीवी संबंध में रहते हैं। एल्गी तो अपने जो सहजीवी दूसरा है जीव, अपने साथी को भोजन प्रदान करती है, जबकि जो कवक है, फंजाई है, वो रहने की जगह और जल का प्रबंध जो है वो एल्गी के लिए करता है। तो इस प्रकार से ये सहजीवी संबंध। और इसी की दूसरी टाइप माइकोराइजा है। कुछ जो हायर प्लांट्स हैं हमारे, उनकी जो जड़ें होती हैं उनमें कई जगह पर मूल रोम नहीं पाए जाते हैं। आप जानते हैं कि पानी अवशोषित करने का कार्य मूल रोम करते हैं, वो मूल रोम नहीं पाए जाते हैं। उस मूल रोम की जगह फंगस का जो माइसीलियम है, माइसीलियम फंगस बॉडी जो होती है वो धागेनुमा बहुत बारीक सी अस्पष्ट संरचनाएं होती हैं, वो माइकोराइजा कहलाती हैं। और एक अकेला जो धागा होता है वो हाइफी कहलाता है। तो वो माइसीलियम उस रूट हेयर वाली जगहों पर इस जड़ों को घेरे रहता है और उसके लिए पानी अवशोषित करने का कार्य करता है। इसमें एक्टोमाइकोराइजा एंड इंडोमाइकोराइजा दो प्रकार के हैं, बाहर पाया जा रहा है या अंदर पाया जा रहा है, और their significance यानी कि उनकी उपयोगिता पढ़नी है हमको। इतना हमको सेकंड यूनिट में पढ़ना है, सेकंड पेपर के। इसके बाद थर्ड यूनिट में ब्रायोफाइट शुरू हो जाएंगे।
थर्ड यूनिट के अंदर ब्रायोफाइटा शुरू हो जाएगा। ये तीसरा ग्रुप है एल्गी का जो आपको लोअर प्लांट्स में पढ़ना है, जिनको पादप जगत का एम्फीबिया भी कहा जाता है, उभयचर भी कहा जाता है, क्योंकि ये पानी में, अभी तक आपने एल्गी देखी जो पूरी तरह से पानी, स्थलीय भी एल्गी पाई जाती है, लेकिन उनको मॉइस्चर की ज़रूरत होती है। ऐसे ही ब्रायोफाइट्स हैं जिनको भी मॉइस्चर की आवश्यकता होती है। इसमें सबसे पहले हमको पढ़ना है जनरल कैरेक्टर्स ऑफ ब्रायोफाइट्स, सामान्य लक्षण एंड क्लासिफिकेशन ऑफ ब्रायोफाइट्स। हर ग्रुप को या हर प्लांट ग्रुप को शुरू करने से पहले हमको उसके सामान्य लक्षण पढ़ने होते हैं। सामान्य लक्षण से ये हो जाता है कि कुछ आ, जो लक्षण हैं उस प्लांट ग्रुप के अंदर कितने भी प्लांट आप पढ़ोगे वो सब में कॉमन होते हैं, तो वो कॉमन उनके सामान्य लक्षण बन जाते हैं। विशेषता जब हम प्लांट के साथ आते हैं तो उसकी विशेषता वहाँ पढ़ी जाती है और यहाँ भी स्पेसिफाई की जाती है, लेकिन कुछ जो सब सामान्य लक्षण हैं जिसकी वजह से वो ब्रायोफाइटा में रखा गया है, वो या ग्रुप में एल्गी में रखा गया है या फंजाई में रखा गया है, वो आ, इन सामान्य लक्षणों में पढ़े जाते हैं। इसके बाद ब्रायोफाइटा का हमको वर्गीकरण पढ़ना है, क्लासिफिकेशन पढ़ना है। दूसरा topic economic importance of bryophytes, economic importance of bryophytes यानी कि ब्रायोफाइटा का आर्थिक महत्व पढ़ना है। इसके बाद evolutionary trends in thallus and sporogonium. पूरे ब्रायोफाइट के अंदर थैलस में और उसका जो स्पोरोगोनियम होता है या स्पोरोफाइट होता है उसमें बहुत भिन्नता पाई जाती है, एक क्रमबद्ध भिन्नता आप इसको कह सकते हैं। तो जलीय से कैसे उभयचर बना, ये हमको थैलस में इवोल्यूशन पढ़ना है। इवोल्यूशन का मतलब है जो उत्परिवर्तन हो रहे हैं, परिवर्तनों की जो एक सीरीज है, क्रम है, वो क्रम हमको थैलस का पढ़ना है और ऐसे ही स्पोरोगोनियम का पढ़ना है। जो ब्रायोफाइट्स, एल्गी और फंजाई हैं, ये भी आप पढ़ोगे। दो प्रकार के, बहुत डिटेल में अभी मैं यहाँ नहीं बताऊंगा क्योंकि हम जब जनरल कैरेक्टर शुरू करेंगे तो वहाँ आपको बताएंगे पौधों के बारे में कि इनके जीवन चक्र में दो प्रकार की आ, क्रम होते हैं या पीढ़ी होती है जिनको हम पीढ़ी कह सकते हैं। एक गैमेटोफाइट, एक गैमेटोफाइट जिसको युग्मोद्भिद कहा जाता है और दूसरा स्पोरोफाइट जिसको बीजाणुद्भिद कहा जाता है। युग्मोद्भिद हैप्लॉइड होता है यानी कि अगुणित होता है और स्पोरोफाइट ये डिप्लॉइड या द्विगुणित होता है। तो इस प्रकार का जो पीढ़ी का एकांतरण है वो या दो प्रकार की पीढ़ी पौधों के जीवन चक्रों में पाई जाती है या दो प्रकार के चेंजेस आते हैं पौधों के जीवन चक्र में। तो इसको हम अभी जनरल जब आपकी शुरू करेंगे बॉटनी वहाँ आपको बताएंगे। तो इन आ, गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट जो लक्षण है उनके आधार पर ये दूसरा जो स्पोरोफाइट बन रहा है that is ये डिप्लॉयड स्ट्रक्चर है। स्पोरोगोनियम जिसको लिखा है इसको आप स्पोरोफाइट भी बोल सकते हो। ये क्या हुआ, बीजाणुद्भिद है जो डिप्लॉयड होता है सामान्यतः। तो अभी एल्गी में आपको ये देखने को नहीं मिलेगा। एल्गी में डिप्लॉयड स्टेज उसके जीवन चक्र में बहुत थोड़े समय के लिए आती है, वो जैगोट या युग्मनज के रूप में आती है। जबकि धीरे धीरे जैसे हम हायर प्लांट्स की तरफ जाएंगे तो ये जो डिप्लॉयड स्टेज है ये ज़्यादा समय तक जीवन में रहने लगती है, तो ये स्पोरोगोनियम या स्पोरोफाइट बनाती है। इसके बाद हमको स्ट्रक्चर, रिप्रोडक्शन और वर्गीकरण, हर एक प्लांट का आपको वर्गीकरण पढ़ना है, याद रखना है। एक एक नंबर के क्वेश्चन में, दो नंबर के क्वेश्चन में अवश्य पूछे जाते हैं। तो जब हम प्लांट की स्टडी शुरू कर रहे हैं तो सबसे पहले हमें उस पौधे की संरचना पढ़नी है, उस ब्रायोफाइट की संरचना पढ़नी है, उसमें रिप्रोडक्शन या जनन पढ़ना है और उसका वर्गीकरण पढ़ना है। तो जो कुल आपके अंदर आपके सिलेबस में ब्रायोफाइट्स हैं उसमें तीन क्लासेस होती हैं ब्रायोफाइट की। जब आप वर्गीकरण पढ़ोगे तो पता लगेगा। पहली हिपेटिकोप्सीडा, जिसके अंदर दो ब्रायोफाइट हैं, पहला रिक्सिया और दूसरा मार्केंशिया, रिक्सिया और मार्केंशिया। दूसरी क्लास जो है या दूसरा डिवीजन हम कह दें हिपेटिको एंथोसिरोटॉप्सीडा, एंथोसिरोटॉप्सीडा, इसके अंदर एक ब्रायोफाइट है, this is Anthoceros. और जो तीसरी आपकी ग्रुप है, तीसरा डिवीजन है, that is Bryopsida. इस ब्रायोप्सिडा में एक ब्रायोफाइट आपके सिलेबस में है, that is Funaria या मास। तो इस प्रकार से ये पांच चार जो हैं ब्रायोफाइट आपके सिलेबस में हैं जो आपको पढ़ने हैं पूरे डिटेल में, इनकी संरचना, इनका जनन और इनका वर्गीकरण। ये आपका सेकंड पेपर हो गया और इसकी तीनों यूनिट हो गई जिसमें एल्गी, लाइकेन और ब्रायोफाइट थे। इसके बाद आपका तीसरा पेपर, तीसरा पेपर टेरिडोफाइटा और पैलियोबॉटनी का है, जिसकी पहली यूनिट में टेरिडोफाइटा है। अब हम हायर थोड़े ग्रुप के हैं, लोअर ही प्लांट्स, हायर प्लांट्स एंजियोस्पर्म्स को बोलते हैं, लेकिन इस लोअर ग्रुप में एल ब्रायोफाइट के बाद संरचना में जटिलता और हर काम में साइज में अंतर इन टेरिडोफाइट्स में आता है। उससे बड़े आप कह सकते हैं बड़ा भाई, मतलब जो क्रम चल रहा है परिवार का, एल, एल्गी से उससे फंजाई से, एल्गी, ब्रायोफाइट, उसके बाद अगला नंबर टेरिडोफाइट का आता है। टेरिडोफाइट क्या है, पहली यूनिट में हमको पढ़ना है the first vascular plant, plants हैं ये जिनके अंदर वास्कुलर से मतलब संवहन तंत्र जिनके अंदर विकसित होना शुरू हो जाता है। Study of pteridophytes in India, Bharat में कितना काम टेरिडोफाइट्स के ऊपर हुआ है ये पढ़ना है। ठीक है, सबसे पहला टॉपिक हमको ये देखना है कि टेरिडोफाइट्स के ऊपर भारत में कितना काम किया गया है, कितना अध्ययन किया गया है। दूसरा, characteristic and broad classification of pteridophytes, ये वही कैरेक्टरिस्टिक अभिलाक्षणिक गुण या जो सामान्य लक्षण है वो और उनका वृहद वर्गीकरण पढ़ना है टेरिडोफाइट्स का। इसके बाद हमको टेरिडोफाइट्स में एक बहुत इंपॉर्टेंट जनरल कैरेक्टर होता है, क्योंकि यहाँ से संवहन ऊतक बनने शुरू हुए हैं, वास्कुलर बन, सिस्टम बनना शुरू हुआ है। तो इन टेरिडोफाइट्स के अंदर भिन्न भिन्न प्रकार के वास्कुलर बंडल्स पाए जाते हैं। आप इसको वास्कुलर सिस्टम कह सकते हैं या इसको स्टीलर सिस्टम कह सकते हैं। सेंटर में जो संवहन ऊतक है उसको स्टील कहा जाता है। तो ये कितने प्रकार की होती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है। इसमें जितनी टाइप हैं, एक नंबर से लेके दो नंबर से लेके और पूरा क्वेश्चन दस नंबर तक का कहीं भी आ सकता है। तो आपको अगर टेरिडोफाइट के बारे में जानना है और अच्छा जानना है तो ये स्टीलर सिस्टम आपको बहुत ज़रूरी है पढ़ना और अच्छे से पढ़ना है, इसको याद रखना है। जरूर क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन इसमें से मिलेगा। इसके बाद जैसे जैसे हम हायर टेरिडोफाइट्स की जाएंगे तो कुछ कदम इसके बढ़ते जाते हैं सीड हैबिट की तरफ, यानी कि पौधे के बीज बनना। जनन बाकी उसमें हो रहा था वो अलग अलग तरीके थे, आप जनन जब पढ़ना शुरू करोगे, लेकिन आप जानते हो कि मुख्यतः जनन बीजों से भी होता है। तो उस जैसे हम हायर ग्रुप की तरफ जा रहे हैं प्लांट्स के, तो उसमें बीज बनने की प्रवृत्ति बढ़ती जा रही है। तो ये उत्पत्ति बीज बनने की शुरुआत कुछ जो खास लक्षण हैं वो टेरिडोफाइट से शुरू हो जाते हैं और हिट्रोस्पोरी आती है, यानी कि विषम बीजाणुकता। सम बीजाणुकता और विषम बीजाणुकता इस सीड हैबिट की तरफ उठने वाला एक बहुत इंपॉर्टेंट कदम है। ठीक है, तो दो टॉपिक इसमें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, stelar system of pteridophytes and origin and seed habit of and heterospory, विषम बीजाणुकता। इसके बाद ये ग्रुप्स है टेरिडोफाइट्स के, डिवीजन, सब डिवीजन कह सकते हैं हम। Important characters of साइलोफ साइलोप Psilopsida, Psilopsida, Lycopsida, Sphenopsida and Pteropsida. चार सब डिवीजन या ग्रुप्स हमको पढ़ने हैं प्लांट्स के। इसमें Psilopsida, Lycopsida, Sphenopsida and Pteropsida. ये आपकी सामान्य लक्षण पढ़ने हैं, इनके इंपॉर्टेंट खास खास कैरेक्टर पढ़ने हैं इन चारों ग्रुप के। तो ये आपकी पहली यूनिट हो गई टेरिडोफाइट्स की। दूसरी यूनिट टेरिडोफाइट्स की, इसमें हमको स्ट्रक्चर एंड रिप्रोडक्शन पढ़ना है। स्ट्रक्चर एंड रिप्रोडक्शन, संरचना और जनन, यानी कि पूरी लाइफ हिस्ट्री हो जाती है। प्लांट कहाँ से पैदा हुआ, कैसा दिखाई दिया, उसके बाद उसने अपने कैसे ऑफ स्प्रिंग्स बनाए, ये पूरा एक जीवन चक्र होता है, दोबारा से वैसी ही संरचना बनना। तो इसमें हमको क्या-क्या प्लांट पढ़ने हैं, एक हमको लाइकोपोडियम पढ़ना है, दूसरा सिलेजिनेला पढ़ना है, तीसरा इक्विसीटम, चौथा टेरिस और पांचवा मार्सिलिया। आपको लग रही होगी कि यूनिट बहुत छोटी सी है, लेकिन जब आप हायर प्लांट्स की तरफ जा रहे हैं तो प्लांट की जटिलताएं बढ़ गई, प्लांट की संरचनाएं बढ़ गई, प्लांट्स के अंदर पाए जाने वाले स्ट्रक्चर्स बढ़ गए। तो खाली नाम से ही ये देखने में पांच है, लेकिन ये पांच जितने आप दो पेपर पढ़ के आए हैं उनके बराबर भारी हैं, बड़े हैं, संरचनाएं जटिल हैं, ठीक है। तो उस हिसाब से इनको केवल आप ये माने कि इस सेकेंड यूनिट के अंदर पांच प्लांट्स हमको पूरी उनकी संरचना और पूरा उनका जनन या जीवन चक्र पढ़ना है। इसके बाद यूनिट थर्ड, पैलियोबॉटनी, पूरा वनस्पति विज्ञान। पूरा वनस्पति विज्ञान के अंदर हमको हिस्ट्री पढ़नी है, क्योंकि हिस्ट्री से जुड़ा हुआ है। जब तक हम हिस्ट्री नहीं जानेंगे तो आज की स्थिति का पता हमको नहीं पता लगेगा। कि ये भी तो जानना है कि हमसे पहले कौन-कौन आए, हमारी जनरेशन से पहले, हमारी जनरेशन के पीढ़ियों के समय कौन-कौन से पौधे थे, कैसे थे। तो ये सारा हम अध्ययन जो करते हैं वो पैलियोबॉटनी के अंदर करते हैं कि जब से पृथ्वी बनी है तब से अब तक कितने प्रकार के पौधे और कितना वेरिएशन देखने को पड़ा, ये हिस्ट्री और general account of palaeobotany in India में कितना कार्य इस पैलियोबॉटनी में, पूरा वनस्पति विज्ञान में भारत में हुआ, ये सारा हमको शुरुआत में जनरल टॉपिक में पढ़ना है। इसके बाद जियोलॉजिकल टाइम स्केल, जियोलॉजिकल यानी कि जो पृथ्वी की उत्पत्ति हुई है उससे अब तक इसको अलग-अलग पीरियड्स में, महाकल्पों में, युगों में बांटा गया है। तो वो क्या टाइम स्केल है कि किस समय में कौन से पौधे सबसे अधिक मात्रा में थे, किन की उत्पत्ति किस युग से शुरू हुई और किस महाकल्प में हुई, ये पूरी डिटेल हमको इस जियोलॉजिकल टाइम स्केल में पढ़नी है।
इसके बाद प्रोसेस ऑफ फॉसिलाइजेशन, जीवाश्मों के बारे में पढ़ना है। यहाँ पर हमको जीवाश्मों के बारे में पढ़ना है। तो जीवाश्म बनते कैसे हैं, that is process of fossilization. जीवाश्मों का बनना किस प्रकार से होता है, दिस, इसको जो है ये, ये क्रिया पढ़नी है। इसके बाद टाइप्स ऑफ फॉसिल्स, कितने प्रकार के जीवाश्म पाए जाते हैं पृथ्वी पर, ये हमको पढ़ने हैं। ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, अक्सर क्वेश्चन इन्हीं चीज़ों पर आता है। Basic idea of techniques of calculating the age of fossil, किसी भी जो जीवाश्म हमको मिला है वो कितना पुराना है, इसको नापने की तकनीक वैज्ञानिकों द्वारा विकसित गई करी गई है, तो उसकी हमको बेसिक आइडिया लेना है। बेसिक सामान, बिल्कुल बेसिक जो बेसिक कहेंगे आधारभूत जो आइडिया है वो हमको लेना है। इसके बाद स्टडी ऑफ फॉसिल प्लांट्स, दो प्लांट हमारे सिलेबस में हैं, खास तौर से एक राइनिया और दूसरा विलियमसोनिया। ये राइनिया टेरिडोफाइट जीवाश्म है और विलियमसोनिया जिम्नोस्पर्म का फॉसिल है, जीवाश्म है। तो ये दो जीवाश्म हमको इनकी जितनी भी डिटेल अवेलेबल है वो डिटेल आपकी किताब में दी हुई है, वो पढ़नी है, ठीक है। और दो में से एक आप जानते हो कि जब दो होते हैं तो कोई ना कोई अवश्य आता है, तो दो छोटे से हैं, प्रैक्टिकल के लिए भी इम्पोर्टेंट हैं, थ्योरी के लिए भी इम्पोर्टेंट हैं, इसलिए इनको आपको पढ़ना ही पढ़ना है। इसके बाद बात आती है बुक्स की, कि आपको बुक्स कौन सी लेनी है। देखिए, हमारी M D S university के हिसाब से मेनली जो तीन पब्लिकेशन हैं उनकी बुक्स बाजार में आती है। सबसे पहला है अलका पब्लिकेशन, ये Ajmer का है, अलका पब्लिकेशन Ajmer का है। तीनों पेपर की बुक्स इनकी आती हैं, बहुत अच्छी बुक्स हैं, ये आप ले सकते हैं। दूसरा पब्लिकेशन है, ये पहला हो गया, दूसरा है C B H Jaipur, C B H college book house Jaipur, इसकी बुक्स हैं, ये भी आप ले सकते हो। इन आ, और तीसरा जो है that is R B D Ramesh book depot, ये भी जयपुर का है। इन तीन पब्लिकेशंस की जो बुक्स हैं वो आपकी सिलेबस के हिसाब से हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में आती हैं। तो जो सा भी मीडियम आप अपनाएं उस मीडियम की बुक्स आप ले सकते हैं। कॉलेज से भी जब कॉलेज खुलेगा तब आपको मिल सकती हैं, लाइब्रेरी से मिलेंगी, दो बुक मिलती हैं या तीन बुक मिलती हैं। अलग से गरीब बच्चों के लिए बुक बैंक है कॉलेज में, वहाँ से बुक मिलती हैं, या आपके किसी सीनियर ने ले रखी है तो आप उससे बुक्स ले सकते हैं, नहीं तो अपनी मंगा सकते हैं। इसके अलावा किसी को और अच्छी बुक्स पढ़नी हो तो रस्तोगी पब्लिकेशन मेरठ की बुक होती है, तीनों पेपर की, उनकी एक बुक कंबाइंड निकली हुई है, वो भी आप ले सकते हो, हिंदी और इंग्लिश दोनों में है। इसके अलावा आपको एक प्रैक्टिकल की बुक लेके रखनी है। प्रैक्टिकल के लिए जो भी काम होगा जब कॉलेज खुलेगा तब आपको बताया जाएगा। तो ये तीन मुख्य पब्लिकेशन हैं जो आपको बुक्स बाज़ार में अवेलेबल हो सकती हैं। Didwana में भी मिल जाएंगी, नहीं तो आपको बड़ी सिटी से मंगानी पड़ेंगी। नागौर तो मिलती ही मिलती हैं, जो नागौर के पास है, जो और कहीं से उपलब्ध कराना चाहें तो वहाँ से कर सकते हैं। ठीक है, थैंक्स. अब अब आगे से हम टॉपिक वाइज पढ़ना शुरू करेंगे कि क्या टॉपिक हमको अब पढ़ने हैं। ये भी आपको सिलेबस का आइडिया, पढ़ने का तरीका और क्या-क्या चीज़ें हिंदी इंग्लिश में ही, हिंदी में भी सिलेबस आता है यूनिवर्सिटी का, यूनिवर्सिटी की साइट पर आप देख सकते हो, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। और मैंने आपको वही सिलेबस पूरा बता दिया। अगर इसमें कोई परिवर्तन होगा तो साथ के साथ आपको बता दिया जाता है। और जब पढ़ाएंगे तो पढ़ाई के साथ साथ उसमें क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है ये हम बोलते जाते हैं, तो वो आपको ध्यान में खास तौर से रखनी है। Okay, thanks.